दोस्तों, Chandrayaan-3 सफलतापूर्वक चंद्रमा की तीसरी ऑर्बिट में पहुंच गया है। अब वह 174 किलोमीटर गुणा 1437 किलोमीटर की कक्षा में घूम रहा है। इसके बाद 14 और 16 अगस्त को ऑर्बिट बदला जाएगा। 17 को प्रोपल्शन और लैंडर मॉडल अलग होंगे। इसके बाद 18 और 20 को लैंडर की डी ऑर्बिटिंग होगी और 23 को लैंडिंग। दोस्तों, इसरो ने Chandrayaan-3 को चंद्रमा के तीसरे ऑर्बिट में पहुंचा दिया है। अब चंद्रयान 174 किलोमीटर गुणा 1437 किलोमीटर की कक्षा में घूम रहा है। Chandrayaan-3 अपने तय टारगेट से संभवतः आगे चल रहा है। इसकी पुष्टि इसरो ने नहीं की है। इसरो ने 9 अगस्त यानी आज दोपहर 1:40 पर ऑर्बिट में बदलाव किया, यानी Chandrayaan-3 के थ्रस्टर्स को ऑन किया। 5 अगस्त 2023 को जब चंद्रमा की पहली कक्षा में Chandrayaan-3 पहुंचा था, तब उसने चांद की पहली तस्वीर जारी की थी। दोस्तों, भारत के बाद अब रूस भी चांद पर मिशन भेज रहा है, जिससे भारत के Chandrayaan-3 और रूस के लूना-25 के बीच चांद पर पहले पहुंचने की होड़ मच गई है। रूस करीब 47 साल बाद चांद पर मिशन भेजने वाला है, जो 10 अगस्त को लॉन्च होने वाला है। रूस का मिशन भी Chandrayaan-3 की लैंडिंग की तारीख के करीब है। दोस्तों, चंद्रमा पर उबड़-खाबड़ इलाका लैंडिंग को मुश्किल बनाता है। वहीं दक्षिणी ध्रुव एक बेशकीमती गंतव्य है। वैज्ञानिकों का मानना है यहाँ महत्वपूर्ण मात्रा में बर्फ हो सकती है, जिसका उपयोग ईंधन और ऑक्सीजन निकालने के साथ पीने के पानी के लिए किया जा सकता है। भारत द्वारा अपना Chandrayaan-3 भेजे जाने के बाद मॉस्को से 5550 किलोमीटर पूर्व में रूस के स्पेसपोर्ट वोस्तोचन कॉस्मोड्रोम से प्रक्षेपण में 4 सप्ताह लगेंगे, जो 23 अगस्त को ध्रुव पर उतरने वाला है। रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मोस ने रॉयटर्स को बताया कि उसके लूना-25 अंतरिक्षयान को चंद्रमा पर उड़ान भरने में 5 दिन लगेंगे और फिर ध्रुव के पास 3 संभावित लैंडिंग स्थलों में से एक उतरने से पहले चांद की कक्षा में 5 से 7 दिन। इससे पहले 8 अगस्त को इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ जी ने कहा था कि भारत तीसरे चंद्र मिशन Chandrayaan-3 का लैंडर विक्रम सभी सेंसर और 2 इंजनों के बावजूद भी 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर लैंडिंग करने में सक्षम होगा। दोस्तों, ये बात तो स्पष्ट है कि दोनों की लैंडिंग अलग अलग जगहों पर मगर सेम डेट को होगी। बस अभी स्पेसिफिक टाइम को लेकर कोई अपडेट नहीं है। दोस्तों, भारत का Chandrayaan-3 2 सप्ताह तक प्रयोग करेगा, वहीं लूना-25 1 साल तक चंद्रमा पर काम करेगा। 1.8 टन के द्रव्यमान और 31 किलोग्राम वैज्ञानिक उपकरण ले जाने के साथ लूना-25 जमे हुए पानी की उपस्थिति का परीक्षण करने के लिए 15 सेंटीमीटर की गहराई से चट्टान के नमूने लेने के लिए एक स्कूप का प्रयोग करेगा। लूना-25 का प्रक्षेपण मूल रूप से अक्टूबर 2021 के लिए निर्धारित किया गया था।
इसमें लगभग 2 साल की देरी हुई। इससे पहले यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने अपने पायलट डी नेविगेशन कैमरे को लूना-25 से जोड़कर परीक्षण करने की योजना बनाई थी। हालांकि पिछले साल रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण के बाद उसने इस परियोजना से नाता तोड़ लिया था। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अन्य वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।